Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. So dear lovely subscribers, आपके बहुत सारे मुझे कमेंट रिसीव हुए जब से मैंने ये जो आपकी lowmerit जाएगी ऐसा स्टेटमेंट क्या दिया वीडियो में कि काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आए कि क्या आप बोर्ड की अध्यक्ष हैं या फिर वहाँ की मेंबर हैं, इस टाइप के बहुत सारे कमेंट आए कि मैम आपको योगी जी ने बताया है क्या। तो पहली बात तो ये कि ऐसे जो मैसेजेस होते हैं वो एकदम सेंसलेस होते हैं, मेरा उस पर कोई भी किसी तरीके का ध्यान नहीं जाता, ना फ़र्क पड़ता है। बट ये क्वेश्चन अगर आप करते हैं कि मेरिट लो क्यों जाएगी, तो ये आपको राइट है पूछने का कि मेरिट लो क्यों जाएगी। बट अगर आप ये क्वेश्चन करते हो कि ऐसा है क्या वैसा है क्या, तो देखिए it's a platform of sharing knowledge, आप शेयर कर सकते हो अपने confusions, comments, everything you can share, but to spread negativity that's not very right. तो मेरा यही आपको सजेशन है कि इस टाइप के मैसेजेस ना करें। बाकी जहाँ तक lowmerit की रियलिटी है तो मैंने भी कोई हंड्रेड परसेंट लिख के आपको गारंटी नहीं दी क्योंकि रिजल्ट मैंने प्रिपेयर नहीं किया है, राइट। तो अब आगे जो है क्यों जानी चाहिए उसके रीजंस हम यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। बाकी रिजल्ट बहुत ही जल्द आपके सामने आने वाला है, तो जितनी भी रियलिटी है वो एकदम से आपके सामने क्लियर हो जाएगी। ये जो भी चीज़ें आपको मैं बताती हूँ वो अपने एक्सपीरियंस के थ्रू या फिर कुछ सोर्सेज के थ्रू जो आज तक हम डेटाज वगैरह स्टडी किए गए हैं या फिर जो होता आया है उसके अकॉर्डिंगली सब लोग अपनी अपनी प्रेडिक्शंस देते हैं। जिस तरीके से आप अपने कमेंट के थ्रू अपनी प्रेडिक्शंस देते हैं, इन द सेम वे एक यूट्यूबर भी अपने नॉलेज एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली ही आपसे किसी भी तरीके की न्यूज़ या डेटा शेयर करते हैं। मेरा ये वीडियो क्रिएट करने का बस इतना ही मकसद था कि जो लोग मुझे बहुत ट्रस्ट करते हैं, बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, first of all thank you so much from the bottom of my heart. जो लोग रिस्पेक्ट करते हैं इतनी, उनको इसका आंसर देना ज़रूरी था। तो आइए आज हम देखेंगे विदाउट मेकिंग एनी डिले कि आखिर मेरिट लो जाने के लिए जो मैं बता रही हूँ उसके रीजंस क्या हैं। बाकी जो भी लोग ये बोल रहे हैं कि हंड्रेड प्लस जाएगी, तो देखिए मैं इस पर अग्री नहीं हूँ। बाकी जो भी बाद में होता है वो तो सबके सामने आएगा, बट अभी जो है वो यही है कि मेरिट आपकी लो जाएगी क्योंकि सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस सारे ऐसे ही बनते जा रहे हैं कि मेरिट लो जानी तय है। तो आइए देखते हैं क्यों। ये देखिए यहाँ पे जो जनरल की सीट्स थी लास्ट टाइम वो थी 485, राइट। तो अब की बार जो है वो 913, दोनों के बीच का डिफरेंस आप क्लियरली देख सकते हैं। अगर इसमें कुछ हो तो आप ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको कुछ भी ऐसा मिलता है। मेरे हिसाब से पिछली बार जो थी वो आपकी चार सौ पिचासी थी और अब की बार जो है वो 913 सीटें हैं।
टोटल सीट्स जो थी वो 988 थी, ठीक है? और अब की बार जो सीट है वो है 1587। तो आप खुद देखिए कि कितना डिफरेंस है। एक तो आपकी 988 सीटें एक तरफ और एक तरफ आपको मिल रही है पंद्रह सत्तासी सीटें, तो क्या दोनों में डिफरेंस नहीं है? यहीं पे दो तीन पॉइंट तो लो वैसे ही चली गई। अगर हम लास्ट ईयर की बात करते हैं कि लास्ट ईयर कितनी मेरिट गई थी इंग्लिश की, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो लास्ट टाइम आपकी 85 पे सिलेक्शन हुए थे। Tell me if I am not wrong, 85 पे आपका सिलेक्शन हुआ था जनरल का। आगे अगर हम बात करें आपकी जो ओबीसी का था वो था 79 टू 80, एससी का था 75 और जो एसटी का था वो अराउंड 53 या 54 पे हुआ था, 53 और 54 के अराउंड हुआ था सिलेक्शन। तो अब आप खुद देख सकते हैं कि कितना डिफरेंस है। पेपर की अगर हम बात करें, क्योंकि ये सारा जो जजमेंट होता है वो पेपर के लेवल पे, सीट के लेवल पे, मतलब सीटें ज़्यादा है कम है उसका कंपैरिजन करके, इन सारे कंपैरिजन्स को देखकर ही आप एक बेस प्रिपेयर करते हैं और आप बताते हैं कि मेरिट लो जा सकती है, हाइट जा सकती है। बहुत से लोगों का मैसेजेस आए मेरे पास में पहले भी जब मैंने वीडियो बनाया था पेपर से रिलेटेड कि पेपर टफ नहीं था, कई लोगों ने बोला। तो देखिए, पेपर का इजी या फिर टफ होना ये सिर्फ क्वेश्चन पे डिपेंड नहीं करता है। अगर आपका पेपर लेंदी है, क्वेश्चन में आपको टाइम लग रहा है, टाइम टेकिंग है, टाइम कंज्यूमिंग है पेपर, तो वो भी टफ में ही आएगा, because at that time you will not be able to solve all the questions, you will not be able to read all the questions. और अगर आपको एक अप्रोप्रिएट टाइम नहीं मिलेगा क्वेश्चन को रीड करके उसके आंसर्स को जज करने का, तो आंसर्स आपके गलत होंगे और वो टफ की ही रेंज में आ जाता है, राइट। आज जो ये हम डिस्कशन कर रहे हैं ये मैंने काफ़ी डिटेल में मैं कर रही हूँ। लास्ट टाइम भी मैंने आपको पॉइंट्स क्लियर किए थे बट इतने डिटेल में नहीं किए थे, शायद इसीलिए आपके इतने सारे क्वेश्चंस आ रहे थे। और क्वेश्चंस आने जायज़ भी हैं। बहुत सारे लोग परेशान हैं कि मैम मेरे 83 हैं, आपने रिप्लाई नहीं दिया, मेरा होगा या नहीं होगा। कोई कहता है मेरे 80 हैं, कोई कहता है मेरे 95 हैं, ठीक है। तो अब मैं भी ऐसे शॉर्ट शॉर्ट तो नहीं बोल सकती हूँ, लेकिन जो अनुमान है मुझे नहीं लगता कि ये जो एक आइडिया लगाया जा रहा है वो गलत जाएगा किसी भी तरीके से। तो अब आप खुद देख सकते हैं कहाँ चार सौ पचासी सीटें और कहाँ 913 सीटें, दोनों में कितना डिफरेंस है।
तो देख लीजिए, इस हिसाब से आपकी मेरिट लो जाना तय है। और जितने भी मेरे पास में कमेंट बॉक्स में मैसेजेस आए हैं कि मेरी 84 है, 83 है, तो इंग्लिश की अगर हम बात करें, अगर आपके 85 क्वेश्चंस करेक्ट हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए, उसमें कोई दोहराए नहीं है। बाकी फिर से प्लीज़ ऐसे मैसेजेस मत करिएगा, मैं कोई यहाँ पे 100% गारंटी नहीं दे रही हूँ आपको, बट जो अनुमान लगाया जा रहा है वो यही है कि इसके लगभग ही मेरिट जानी चाहिए। हो सकता है इससे लो चली जाए, लेकिन जो 100 प्लस बोल रहे हैं बिल्कुल नहीं जा सकती है। 90 वाले तो एकदम सेफ़ हैं, तो अपने आप को सेफ़ मान के चलिए and hope for the best, be positive. तो थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी में रहिए, आपका रिजल्ट भी अच्छा ही आएगा। बाकी जिनको भी थोड़ा बहुत लगता है कि उनका रिजल्ट नहीं अच्छा आएगा या फिर, अ, कुछ किसी रीजंस की वजह से पेपर ख़राब हो गया, तो ऐसा नहीं है कि कोई भी अपॉर्चुनिटी लास्ट होती है। अगर आप डेडिकेटेड हैं अपने गोल के लिए तो अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके पास में बार-बार आती हैं। इसलिए आपको रेगुलर मेहनत करनी चाहिए। अब जो अपकमिंग वैकेंसी है आपकी, उसके लिए आपको मेहनत करनी चाहिए, उसमें आपका हो जाएगा। लेकिन बिना मेहनत के कुछ नहीं होता है, आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। ऐसे बहुत से वीडियोस होते हैं जो कहते हैं एक महीने में आपका हो जाएगा, दो महीने में आप बहुत अच्छी तैयारी कर लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। जब तक आप डिटेल में अब स्टडी नहीं करेंगे, कोर्स स्टडी आपको करनी पड़ेगी। जब तक आप वैसी प्रिपरेशन नहीं करते हो तो ये कंपटीशन बहुत ही टफ होता जा रहा है। कंपटीशन कंपटीशन के लेवल का हो रहा है, तो आपको प्रिपरेशन भी उसी लेवल की करनी पड़ेगी। रियलिटी में जिएं, ना कि एयर क्राफ्टर्स में। Thank you so much for watching and giving your precious time. Your feedback is always valuable. If you have any of the queries please do comment in comment box. Any questions, सारे क्वेश्चंस हमेशा आपके वेलकम किए जाते हैं और फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो आपको कैसा लगा और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। Thank you.